Hello everyone, welcome to Dhanuka Agri Academy. आज हम पढ़ने वाले हैं important disease of wheat. Wheat में कौन कौन सी इंपॉर्टेंट डिजीज लगती है, आज हम उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। पहला आता है rust of wheat. Rust of wheat जो होती है वो सबसे इंपॉर्टेंट डिजीज होती है वीट की, सबसे डैमेजिंग डिजीज होती है वीट क्रॉप की। ठीक है, RustOfWheat जो होता है वो तीन टाइप का लगता है। पहला कौन सा होता है? ब्लैक या स्टेम रस्ट। दूसरा कौन सा होता है? येलो और स्ट्राइप रस्ट। तीसरा कौन सा होता है? ब्राउन और लीफ रस्ट। ठीक है, तो जो ब्लैक या स्टेम रस्ट होता है उसका कॉजल ऑर्गेनिज्म कौन होता है? Puccinia gramnis tritici. Puccinia gramnis tritici. ठीक है, येलो या स्ट्राइप रस्ट का कॉजल ऑर्गेनिज्म कौन होता है? पक्सीनिया स्ट्राइफॉर्मिस। ब्राउन या लीफ रस्ट का कॉजल ऑर्गेनिज्म कौन होता है? Puccinia tritici recondita. Puccinia tritici recondita. ये हो गया क्या? तीन RustOfWheat और उनके कॉजल ऑर्गेनिज्म। अब एक एक करके उनको देखते हैं। ये है स्टेजेस ऑफ रस्ट। वीट का क्रॉप जो होता है उसमें जो रस्ट लगते हैं उसमें पांच स्पोर्स प्रोड्यूस होते हैं। वो पांच स्पोर्स कौन-कौन से होते हैं? पिक्नियोस्पोर, एशियोस्पोर, यूरिडोस्पोर, टीलियोस्पोर और बेसिडियोस्पोर। तो जो वीट का रस्ट होता है उसमें पांच टाइप के स्पोर्स प्रोड्यूस होते हैं। ये उनका सीक्वेंस है। सबसे पहला कौन सा होता है? पिक्नियोस्पोर्स। उसको अपन स्टेज में काउंट नहीं करते इसलिए जीरो मार्क करते हैं। पहला फिर कौन सा बनता है? एशियोस्पोर। फिर कौन सा बनता है एशियो के बाद? यूरिडोस्पोर्स। यूरिडोस्पोर्स के बाद कौन सा स्पोर बनता है? वो होता है टीलियोस्पोर्स। और टीलियोस्पोर से फाइनल स्पोर कौन सा बनता है? बेसिडियोस्पोर। अब वो बनते कहाँ पे है? देखो, वीट का जो रस्ट होता है उस पर दो होस्ट होते हैं। एक होता है कौन सा? मेन होस्ट जो होता है उसको बोलते हैं वीट, वीट का प्लांट। और जो ऑल्टरनेट होस्ट होता है वो कौन होता है? बारबेरी का प्लांट। ठीक है, तो जो मेन होस्ट होता है वो वीट होता है और ऑल्टरनेट कौन सा हो गया? बारबेरी हो गया। अब पिक्नियोस्पोर्स कहाँ फॉर्म होते हैं? बारबेरी के अपर सरफेस पे, बारबेरी के लीफ के अपर सरफेस पे। एशियोस्पोर्स कहाँ बनते हैं? बारबेरी लीफ के लोअर सरफेस पे। ठीक है, यूरिडोस्पोर्स कहाँ बनते हैं? वीट के प्लांट पे बनते हैं। मेन जो वीट का प्लांट होता है उस पे यूरिडोस्पोर्स सबसे मेन स्पोर्स होते हैं, बार बार रिपीटिंग स्पोर्स होते हैं, बार बार बनते हैं, इसलिए वो कहाँ बनते हैं? वीट के प्लांट पे बनते हैं। और जो टीलियोस्पोर्स होते हैं वो कैसे स्पोर्स होते हैं? वो रेस्टिंग स्पोर्स होते हैं और वो कहाँ पे बनते हैं? वीट के रेसिड्यू में बनते हैं। ठीक है, फिर बेसिडियोस्पोर्स कहाँ बनता है? वो फिर से कहाँ पे बनता है? बारबेरी के लीफ में। जब स्टेज कंप्लीट हो जाती है तो कहाँ बनता है? बारबेरी के लीफ में बनता है। ठीक है, अब देखते हैं पहला रस्ट कौन सा आता है? ब्लैक रस्ट या फिर Stem rust of wheat. Black rust को स्टेम रस्ट भी बोलते हैं। स्टेम रस्ट क्यों? क्योंकि वो किसमें लगता है ज़्यादातर? स्टेम्स को अटैक करता है, ठीक है। इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म कौन है? puccinia gramnis ट्रिटिसाई, ठीक। इसको कौन सा डिजीज बोलते हैं वीट का? Killer disease of wheat. Killer disease of wheat क्यों? क्योंकि ये क्या करता है, पूरा का पूरा वीट का प्लांट को मार देता है, ठीक है। और ये क्या होता है, लेट इन अपीयरेंस। जो तीनों रस्ट होते हैं, ब्लैक, येलो और ब्राउन, उसमें सबसे बाद में जो अपीयर होता है वो कौन सा रस्ट होता है? ब्लैक रस्ट होता है, ठीक है। और ये क्या करता है, क्योंकि ये सबसे लास्ट में होता है सीजन के, तो वो डैमेज भी कम कॉज करता है। ये कौन से पार्ट्स में पाया जाता है इंडिया में? सदर्न, सेंट्रल और ईस्टर्न पार्ट्स ऑफ इंडिया में पाया जाता है, ठीक है। अब आता है symptoms of black rust. Black rust को स्टेम रस्ट क्यों बोला गया? क्योंकि वो स्टेम्स पे ज़्यादा अटैक करते हैं, ठीक है। इसके सिम्टम्स कहाँ कहाँ देखने को मिलते हैं? प्लांट के सारे एरियल पार्ट्स में, जैसे कि stem, leaf, leaf sheath, upper और लोअर सरफेस दोनों में, लीफ के अपर सरफेस पे भी और लीफ के लोअर सरफेस पे भी, ठीक है। अब इसमें सिम्टम्स क्या होते हैं? जो हमने पहले पांच स्पोर्स पढ़े उस पे क्या था, जो थर्ड स्पोर्स था यूरिडोस्पोर, वो सबसे मेन स्पोर था, वो बार बार अपीयर हो रहा था, वो रिपीटिंग स्पोर्स था। तो जो यूरिडोस्पोर होता है वो क्या होता है, मेन इन्फेक्शन कॉज करता है। देखो, यूरिडियल पस्ट्यूल्स और सोरी आर ओवल और स्पिंडल इन शेप। पस्ट्यूल्स क्या होते हैं? छाले। पस्ट्यूल्स का मतलब क्या होता है? ब्रिस्टल या फिर छाले। ये देख रहे हो, ये जो है, ये जो स्टेम का पार्ट है, इसमें कैसे छाले टाइप के पड़ गए हैं, इसको क्या बोलते हैं? पस्ट्यूल्स बोलते हैं। और ये जो आपको ब्राउन कलर का दिख रहा है, ये क्या चीज है? इस पे ये पस्ट्यूल्स के अंदर क्या है, यूरिडोस्पोर्स भरे हुए हैं। ये क्या भरे हुए हैं? यूरिडोस्पोर्स हैं इसमें पूरे। ये यूरिडोस्पोर्स क्या करते हैं, ये जो प्लांट का एपिडर्मिस वाला पार्ट होता है, एपिडर्मिस के हिस्से को रप्चर करते हैं। रप्चर करते हैं का मतलब जो प्लांट का एपिडर्मिस होता है उसको फाड़ के निकलते हैं और पूरा इन्फेक्शन फैलाते हैं, ठीक है। इनका कलर कैसा होता है? डार्क रेडिश ब्राउन और रस्टी इन कलर। रस्टी मतलब जंग जैसा लगता है ना, जो उसका कलर होता है वैसा कलर, ठीक है। They erupt the epidermis of the host and surround the host tissue, ठीक है। अब उसके बाद क्या करते हैं, ये तो था यूरिडोस्पोर्स। यूरिडोस्पोर्स के बाद जब इन्फेक्शन फैलता है तो इसके बाद वाली कौन सी स्टेज आती है, टीलियोस्पोर्स बनते हैं। टीलियोस्पोर्स बनते हैं तो क्या होता है, ये रिपीटिंग स्पोर्स होते हैं, ठीक है। ये सॉरी ये रेस्टिंग स्पोर्स होते हैं। यूरिडोस्पोर्स क्या होते हैं, रिपीटिंग स्पोर्स होते हैं, और टीलियोस्पोर्स क्या होते हैं, रेस्टिंग स्पोर्स होते हैं। जब टीलियोस्पोर्स बनता है तो पस्ट्यूल्स का कलर क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। पहले वो कैसे रहते हैं, रेडिश ब्राउन रस्टी टाइप के रहते हैं, डार्क कलर के रहते हैं। उसके बाद जब टीलियोस्पोर्स का फॉर्मेशन होता है तो वो कैसे हो जाते हैं, रस्ट कलर से ब्लैक कलर में चेंज हो जाते हैं, ठीक है। अब फिर जो टीलियोस्पोर होता है वो क्या बनाता है, बेसिडियोस्पोर्स बनाता है, ठीक। तो ये थे क्या व्हीट रस्ट के, ब्लैक रस्ट के सिम्टम्स। ये मेन स्टेम में आपने सिम्टम्स देख लिए, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, the pathogen attack other host barberry to complete its life cycle. ये तो था कि जो ब्लैक रस्ट होता है उसको दो होस्ट चाहिए। पहला होस्ट कौन सा होता है, वीट का प्लांट होता है, और दूसरा कौन सा होता है, बारबेरी होता है, ठीक है। अब rust of wheat is airborne. जितनी भी रस्ट वाली डिजीज होती है ना वो सारी की सारी कैसी होती है, एयरबॉर्न होती है। एयरबॉर्न का मतलब जो होता है, जो उसके स्पोर्स होते हैं वो कैसे फैलते हैं, एयर के थ्रू फैलते हैं, ठीक है। इस पे जो रिपीटिंग स्पोर्स होते हैं वो कौन से होते हैं, यूरिडिनोस्पोर्स, जो हमने पहले पढ़ा अभी। यूरिडिनोस्पोर्स कैसे होते हैं, रिपीटिंग स्पोर्स होते हैं। और जो रेस्टिंग स्पोर्स होते हैं वो कौन से होते हैं, टीलियोस्पोर्स होते हैं। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि जो ब्लैक RustOfWheat होता है ना वो हेट्रोशियस रस्ट होता है। हेट्रोशियस रस्ट का मतलब क्या होता है कि जितनी भी स्पोर्स की स्टेजेस थी, पाँच स्पोर्स थे रस्ट में, वो पाँचों के पाँचों सिर्फ ब्लैक RustOfWheat में प्रेजेंट होते हैं, बाकी और रस्ट में नहीं होते। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये लाइफ साइकिल, लाइफ साइकिल शुरू कहाँ से हुई आपकी, पिकनियोस्पोर्स से। पिकनियोस्पोर्स कहाँ पे बने, बारबेरी के अपर सरफेस ऑफ लीफ से। बारबेरी के अपर सरफेस ऑफ लीफ में पहले क्या बना, पिकनियोस्पोर। अब वो क्या बनाएगा, एशियोस्पोर्स बनाएगा, ठीक है। ये एशियोस्पोर्स, एशियोस्पोर्स से क्या बनता है, यूरिडोस्पोर्स। यूरिडोस्पोर्स कहाँ बना, वीट के प्लांट में, वीट के ली-, वीट के प्लांट में, ठीक है। फिर यूरिडोस्पोर्स किसमें कन्वर्ट होते हैं रप्चर होने के बाद, टीलिया में। टीलिया मतलब टीलियोस्पोर्स में। टीलियोस्पोर्स जो होते हैं वो समर वाले स्पोर्स होते हैं या फिर रेस्टिंग स्पोर्स होते हैं, ठीक है। अब फाइनल स्टेज जो होता है वो टीलियोस्पोर किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, बेसिडियोस्पोर्स में। ये था क्या, ब्लैक RustOfWheat का लाइफ साइकिल। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, येलो या फिर स्ट्राइप रस्ट। येलो या स्ट्राइप RustOfWheat का कॉजल ऑर्गेनिज्म क्या होता है, puccinia striiformis. Puccinia striiformis, ठीक है। इसको स्ट्राइप रस्ट क्यों बोला जाता है? स्ट्राइप का मतलब होता है कि ये जो पत्तियाँ हैं ना, इसमें पैरेलल लाइंस के जैसे नैरो सीधी सीधी पैरेलल लाइंस जैसे जो सिम्टम्स होते हैं वो ऐसे अपीयर हो रहे हैं, ठीक है। एक सीधे स्ट्रीक या स्ट्राइप में अपीयर होते हैं, इसलिए इसको क्या बोला जाता है, स्ट्राइप रस्ट। अब इस पे जो पस्चुल्स होते हैं उनका कलर कैसा होता है, ये येलो कलर के होते हैं। येलो रस्ट इसलिए बोला गया क्योंकि उनके पस-, जो पस्चुल्स का कलर कैसा होता है, येलो होता है। उनका जो पैथोजन होता है, जो स्पोर्स प्रोड्यूस करते हैं वो कैसे कलर के होते हैं, येलो कलर के होते हैं, ठीक है।
और जो इनके पस्ट्यूल्स होते हैं उनके अंदर स्पोर्स कौन से होते हैं? सेम स्पोर्स होते हैं, कौन से? यूरिडोस्पोर्स। यूरिडोस्पोर्स क्या करते हैं? एपिडर्मिस को रप्चर करते हैं, फाड़ के बाहर आते हैं। जब वो एपिडर्मिस को रप्चर करने के बाद बाहर आते हैं तो नेक्स्ट स्टेज कौन सा बनता है? टीलियोस्पोर्स बनता है। टीलियोस्पोर्स में कौन से कलर के हो जाते हैं? डल ब्लैक कलर के हो जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं पैथोजन। पैथोजन में हमने पढ़ा यूरिडोस्पोर्स, ये जो येलो रस्ट के थे वो कैसे कलर के थे? राउंड और ओवल शेप के थे, ब्राइट ऑरेंज से येलो कलर के थे। ठीक है, और फिर टीलियोस्पोर्स कैसे थे? Bright orange to dark brown और ब्लैक कलर के होते हैं। ठीक, अब इसके कोलेटरल होस्ट चाहिए, इसे क्या होता है? ऑल्टरनेट होस्ट नहीं चाहिए होता, इसे कौन सा होस्ट लगता है? कोलेटरल होस्ट लगता है। इसकी कोलेटरल होस्ट क्या होती है? ग्रासेस होती हैं। ठीक है, और ये अकर कहाँ होता है? जो, अ, येलो रस्ट होता है वो north western parts of country में ज़्यादातर पाया जाता है और ये सबसे ज़्यादा डैमेजिंग रस्ट होता है। तीनों रस्ट में से सबसे ज़्यादा डैमेज कौन सा करता है? Yellow, uh, yellow rust of wheat सबसे ज़्यादा डैमेज करता है। डिजीज साइकिल में क्या है कि जब इन्फेक्शन से स्पोर प्रोड्यूस करने तक में कितना समय लगता है, आइडल कंडीशन अगर उसको मिलती है तो सात दिनों का समय उसको चाहिए होता है। ठीक है, अब इस पे क्या होता है, ये तो हेट्रोशियस नहीं है। हेट्रोशियस कौन सा था? सिर्फ ब्लैक रस्ट था। ब्लैक रस्ट में हेट्रोशियस क्यों? क्योंकि उसमें सारे के सारे स्टेजेस मतलब पाँच स्टेजेस पाए जाते थे। ठीक है, इसमें पूरी कंडीशंस नहीं पाई जाएँगी। इसमें क्या होगा, जो यूरिडोस्पोर्स रहता है वो क्या होता है, मैच्योर होके रप्चर होके क्या बनाता है, टीलियोस्पोर्स बनाता है। ठीक है, और फिर टीलियोस्पोर्स क्या करता है, बेसिडियोस्पोर्स बनाता है। ठीक, इसको, अ, टीलियोस्पोर्स को बेसिडियोस्पोर्स में कन्वर्ट होने के लिए क्या होता है, कौन कहाँ पे बनाता है, वीट के प्लांट से बारबेरी के प्लांट पे बनाता है। ठीक, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब क्या है येलो RustOfWheat का डिजीज साइकिल। ये यहाँ से देखिए शुरू कहाँ से हो रहा है, अर्ली इन्फेक्शन हो रहा है। विंड बॉर्न क्या है, यूरिडोस्पोर्स है। यूरिडोस्पोर्स क्या कर रहे हैं, एपिडर्मिस है ये, ये एपिडर्मिस का हिस्सा, इसको क्या कर रहे हैं, रप्चर कर रहे हैं। और जो पस्ट्यूल होते हैं वो क्या कर रहे हैं, यूरिडोस्पोर्स को रिलीज कर रहे हैं। समर में यूरिडोस्पोर्स को रिलीज किए, फिर डिजीज का डिस्पर्सल कैसे हुआ, विंड के थ्रू हुआ। अब वो क्या हुआ, लेट इन सीजन जो आ रहा है वो कौन सा स्पोर्स आया, कौन सा स्पोर्स आया, टीलियोस्पोर्स। फिर टीलियोस्पोर्स रप्चर हुआ, फिर क्या करता है, टीलियोस्पोर्स क्या बनाता है, बेसिडियोस्पोर्स बनाता है। ठीक है, बेसिडियोस्पोर्स बनाया, यहाँ पे उनकी साइकिल हुई, फिर नेक्स्ट साइकिल चालू होती है। इसको ऑल्टरनेट होस्ट की जरूरत नहीं होती। इनके कोलेटरल होस्ट कौन होते हैं, ग्रासेस होती है।
ठीक है, नेक्स्ट आता है क्या, ब्राउन या लीफ RustOfWheat. इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म क्या होता है? लीफ रस्ट मतलब क्या हो रहा है, कहाँ को अटैक करेगा ये, लीफ को अटैक करेगा। ठीक है, इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म क्या होता है, Puccinia triticeana recondita, Puccinia triticeana recondita. अब देखो इसके सिम्टम्स में क्या होता है, ये कहाँ कहाँ अटैक करता है, लीफ में, लीफ की ब्लेड्स में, लीफ शीट्स में, ग्लूम्स में एंड ऑन्स में। ठीक है, अब इसमें क्या होता है, यूरिडिया जो रहता है ना वो छोटा छोटा रहता है, ऑरेंज कलर के ब्रिस्टल्स होते हैं, ब्राउन ऑरेंज मतलब ऑरेंज कलर के सर्कुलर, ओवल तो ज़्यादा नहीं होते बट इसके ब्रिस्टल्स कैसे होते हैं, सर्कुलर होते हैं। ठीक है, अब ये जो ऑरेंज स्पोर्स रहते हैं ना वो इतने ज़्यादा सॉफ्ट रहते हैं कि उसको अगर टच भी करोगे ना तो वो हाथ में आ जाते हैं। तो वो क्या होता है, अपनी जगह से फट से हट जाते हैं और हमारे हाथ में अगर हम उसको टच करते हैं या कुछ इम्प्लीमेंट्स अपन उसके पास ले जाते हैं तो वो उस इम्प्लीमेंट्स में भी स्टिक हो जाते हैं। ठीक है, अब फिर जो यूरिडिनोस्पोर्स रहते हैं वो क्या करते हैं, क्या बनाते हैं वो, वो टीलियोस्पोर्स बनाते हैं। टीलियोस्पोर्स कैसे होते हैं, ब्लैक कलर के होते हैं। ठीक, अब जो पस्ट्यूल्स होते हैं वो उसमें टीलियोस्पोर्स होते हैं, वो कैसे होते हैं, वो शाइनी होते हैं। शाइनी क्यों होते हैं, क्योंकि इसमें जो होता है वो एपिडर्मिस रप्चर नहीं हो रहा, क्योंकि इसमें एपिडर्मिस रप्चर नहीं हो रहा तो सारे स्पोर्स अंदर ही रह जाते हैं और वो शाइनी हो जाते हैं। ठीक है, जो ब्राउन या लीफ रस्ट होता है वो अर्लीस्ट इन अपीयरेंस है। अर्लीस्ट इन अपीयरेंस मतलब सबसे पहले सीजन में कौन सा डिजीज लगेगा रस्ट का, ब्राउन रस्ट लगेगा, और सबसे बाद में तो सबसे लेट कौन सा लगता है, ब्लैक रस्ट लगता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्या आता है, मैनेजमेंट। ये जो तीन रस्ट हमने पढ़ा उसका सिम्टम्स लगभग सेम है, डिफरेंस किस चीज़ में आता है, पस्ट्यूल्स कैसे हैं, पस्ट्यूल्स का कलर कैसा है और कौन-कौन सी स्टेजेस होती हैं, इस पे मेन डिफरेंस आता है। अब इसको मैनेज कैसे करते हैं, तो मैनेज के लिए अपन क्या कर सकते हैं, मिक्स्ड क्रॉपिंग अडॉप्ट कर सकते हैं, मिक्स्ड क्रॉपिंग सुटेबल क्रॉप्स के साथ। ठीक है, अब अपन excess dose of nitrogenous fertiliser avoid करेंगे। मेन काफ़ी सारी जो डिजीज़ होती हैं वो नाइट्रोजन एक्सेस में देने से भी फैलती हैं और अटैक करती हैं। ठीक है, अपन जीनेब यूज़ कर सकते हैं, प्रोपेकोनाजोल यूज़ कर सकते हैं। जीनेब क्या होता है, जिंक का सप्लीमेंट होता है। ठीक है, रेजिस्टेंट वैरायटी, रेजिस्टेंट वैरायटी कौन सी हो गई, P B W three forty three, P B W five fifty, P B W seventeen. इसमें जो पी बी डब्ल्यू वाली वैरायटीज़ हैं ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, P B W three forty three, P B W five fifty, P B W seventeen. ठीक है, high dose of potash fertiliser, potash fertiliser का हाई डोज अप्लाई करने से भी डिजीज़ कंट्रोल हो सकती है। Dusting of sulphur, dust, sulphur dust करने से भी डिजीज़ स्प्रेड होने से रुक सकती है। ये इफेक्टिव होता है सारे रस्ट के मैनेजमेंट के लिए। ठीक है, तो ये क्या था, RustOfWheat, और इसमें क्या पढ़ा हमने, तीन रस्ट के बारे में पढ़ा।
क्या है देखिए, ये क्या है, इस पे डिफरेंस। तो ये पहला लीफ या ब्राउन रस्ट, ये है लीफ या ब्राउन रस्ट, ये क्या है स्टेम या ब्लैक रस्ट, स्टेम या ब्लैक रस्ट, ये क्या है स्ट्राइप या येलो रस्ट, ये स्ट्राइप और येलो रस्ट। अब देखते हैं पस्ट्यूल का लोकेशन, पस्ट्यूल्स अपीयर कहाँ पे होते हैं, ठीक है। Leaf mainly on upper surface, stem और leaf upper and lower surface, और ये कहाँ होते हैं, लीफ अपर सरफेस। देखो तीनों में डिफरेंस क्या है, जो लीफ या ब्राउन रस्ट होते हैं उस पे जो ये पस्ट्यूल्स होते हैं वो कौन से सरफेस पे होते हैं, सिर्फ अपर सरफेस पे होते हैं, ठीक। इसमें स्टेम रस्ट में क्या होते हैं, कहाँ पे होते हैं, स्टेम में होते हैं, लीफ पे होते हैं, वो अपर और लोअर दोनों में होते हैं, नीचे भी और ऊपर भी, मतलब अपर सरफेस में भी और लोअर सरफेस में भी, ठीक है। स्ट्राइप या येलो रस्ट कहाँ पे होता है, अपर सरफेस में बस होता है, ठीक है, और कहाँ पे होता है, लीफ में अटैक करता है, ठीक। अब पस्ट्यूल्स के कलर ये कैसे होते हैं, ऑरेंज ब्राउन होते हैं, ये कैसे होते हैं, डार्क रेडिश ब्राउन कलर के होते हैं, और ये कैसे होते हैं, ऑरेंज येलो होते हैं, ठीक है। अब पस्ट्यूल का शेप, शेप और साइज कैसा होता है, रैंडम एंड स्लाइटली इलोंगेटेड। ये रैंडम है, देखो फैले हुए दिख रहे हैं, ये कहीं ये फैला है, कहीं ये फैला है, मतलब उनका कोई फिक्स्ड जगह नहीं होता। ये रैंडम होते हैं, थोड़े इलोंगेटेड, स्मॉल साइज के, मीडियम साइज के होते हैं। ये कैसे होते हैं, ओवल शेप के होते हैं, ठीक है, इलोंगेटेड होते हैं और स्मॉल टू लार्ज होते हैं, छोटे से बड़े होते हैं। ये कैसे होते हैं, राउंड एंड ब्रिस्टल लाइक कैसे होते हैं, स्मॉल होते हैं। अब इसका पस्ट्यूल्स का अरेंजमेंट कैसा होता है, सिंगल एंड रैंडम। इसमें कैसा होता है, इसमें भी सिंगल है, रैंडम है, और इस पे क्या होता है, स्ट्राइप्स बनाते हैं, सीधा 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 पैरेलल अरेंज होते हैं, ठीक है। इसके ऑल्टरनेट होस्ट, तो इसको क्या चाहिए होता है, बारबेरी। इसका क्या है, ग्रासेस कोलेटरल होस्ट है, और इसका क्या होता है, थैलेक्ट्रम इसका ऑल्टरनेट होस्ट होता है। इसमें भी बारबेरी चाहिए, इसको क्या चाहिए, थैलेक्ट्रम चाहिए। तो ये क्या था, ये क्या था, ये तीन हमने क्या पढ़ा, disease of wheat. Disease of wheat में कौन सा, rust of wheat. Rust of wheat में कौन सा, black rust, yellow rust and brown rust, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, loose smut of wheat. Loose smut of wheat इसको कौन कॉज करता है, यूस्टिलागो ट्रिटिसाई। कौन कॉज करता है, यूस्टिलाजो ट्रिटिसाई, ठीक है। इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, देखो ये क्या है अपना नॉर्मल वीट का क्या है, स्पाइक है, और ये क्या है अलग से दिख रहा है, ये क्या है, इन्फेक्टेड वीट का स्पाइक है। तो येलो रस्ट में सिम्टम्स में क्या होता है कि इसका जो इन्फ्लोरेसेंस होता है ना, इन्फ्लोरेसेंस मतलब स्पाइक है, तो स्पाइक क्या होता है, पूरा का पूरा इफेक्ट हो जाता है। जब स्पाइक पूरा इफेक्ट होता है तो क्या होता है, ये पूरा का पूरा ब्लैक मास से भर जाता है, पूरा काला हो गया। अब ये काले काले क्या है, ये काले काले क्या है, स्पोर्स हैं। कौन से स्पोर्स है, यूरिडोस्पोर्स है। वो पूरे स्पोर्स उसमें क्या करते हैं, भर जाते हैं, और ये जब मेम्ब्रेन को रप्चर करके फाड़ के बाहर आते हैं तब पाउडर रिलीज होता है। देखो पूरा पाउडरी पाउडर दिख रहा है ना, ये वही चीज़ है।
ठीक है, इस पे क्या होता है, जो स्मटेड है, स्मटेड हेड, ये वाले जो स्पाइक है ना स्मटेड वाले, वो क्या होते हैं, इस वाले से, ये वाले स्पाइक से थोड़ा छोटे होते हैं। ठीक है, और इनका यील्ड और प्रोडक्शन दोनों क्या होता है, कम होता है। और हमें कब पता चलता है कि ये अपीयर हुए हैं, ये क्या होते हैं, जो डिजीज वाला हिस्सा होता है ना वो मेन वाले से पहले आ जाता है, मतलब ये वाले क्या करेंगे, पहले आ जाएंगे, और ये वाले क्या होते हैं, बाद में आते हैं, हेल्दी वाले। ठीक है, ये क्या था symptoms of loose smut of wheat. Disease cycle में देखो, डिजीज साइकिल में क्या है कि ये जो माइसीलियम है वो क्या कर रहा है, एम्ब्रियो के सीड में है। अब वो छोटा सा जो फंगस है वो इन्फेक्शन कॉज करने वाला है, वो क्या कर रहा है, देखो सबसे पहली बात तो क्या है कि डिजीज कैसी है, इंटरनली सीड बॉर्न है। दिख रहा है, ये माइसीलियम क्या कर रहा है, सीड के अंदर चले क्या, मतलब अब कैसी होगी डिजीज, इंटरनली सीड बॉर्न होगी। ठीक है, माइसीलियम इन्वेज यंग सीडलिंग, छोटे सीडलिंग में से वो फैलते जाएगा, फैल के क्या बनेगा, बड़ा वीट प्लांट में चले गया वो। इन्फेक्शन पहले से जा रहा है, बट हमें पता कब चला, जब पेनिकल, सॉरी स्पाइक जो है जब आया तब हमें पता चला कि ये क्या है, अपन को लूज स्मट है। ठीक है, ग्रेन साइड्स रिप्लेस हो जाती हैं किससे, मास ऑफ टीलियोसोर्स से, और टीलियोसोर्स, टीलियोस्पोर्स भर जाता है और हेल्दी प्लांट जो रहता है, हेल्दी ग्रेन्स डेवलप नहीं हो पाते। ये क्या था, डिजीज साइकिल। डिजीज कैसी होती है, इंटरनली सीड बॉर्न डिजीज होती है। अब नेक्स्ट देखते हैं इसका मैनेजमेंट। जो लूज स्मट का मैनेजमेंट होता है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, लूज स्मट के मैनेजमेंट में अपन सबसे पहले क्या करते हैं, सीड ट्रीटमेंट। किससे करते हैं, विटावेक्स से। ठीक है, देन क्या आता है, solar heat treatment. Solar heat treatment किसके लिए यूज़ करते हैं, लूज स्मट के लिए। हॉट वाटर ट्रीटमेंट किसके लिए करते हैं अपन, लूज स्मट के लिए। हॉट वाटर ट्रीटमेंट में क्या करते हैं, 54 डिग्री सेल्सियस पे 30 मिनट्स के लिए <coughs> हीट करते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, कूलिंग करते हैं किस पे, रूम टेम्परेचर पे। ये क्या था, लूज स्मट ऑफ व्हीट का मैनेजमेंट था। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, karnal bunt of wheat. Karnal bunt of wheat में इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म कौन होता है, निबोसिया इंडिका। ठीक है, निबोसिया इंडिका क्या होता है, इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म होता है। इसमें सिम्टम्स क्या क्या आते हैं, देखो ये सीड दिख रहा है, ग्रेन्स है, तो अपन को क्या पता चलता है, ग्रेन्स में सिम्टम्स आ रहे हैं। ग्रेन्स में सिम्टम्स कैसे आ रहे हैं कि वो जो है पूरा ब्लैक कलर का सोरस क्या हो रहा है, ग्रेन्स के अंदर भर जा रहा है। ठीक है, और वो जो ग्रेन्स का बाहर का हिस्सा पेरिकार्प होता है वो एकदम सॉफ्ट हो जाता है, इसलिए ग्रेन्स जो होते हैं क्या करते हैं, जल्दी से फट जाते हैं। ठीक, अब ये जो फिशी या फोल ओडर जो होता है, ये इसका इंपॉर्टेंट सिम्टम है कि ये बदबू देते हैं, फिशी ओडर देते हैं, और वो किसके कारण होता है? फंगस के कारण, जो क्या केमिकल बनाता है? ट्राईमिथाइल अमीन बनाता है, ट्राईमिथाइल अमीन के कारण होता है। ये क्या था? Symptoms of Karnal bunt of wheat. Next, जो करनाल बंट ऑफ व्हीट होता है ना, वो seed, soil and airborne disease होता है। करनाल बंट ऑफ व्हीट कैसा होता है? Seed, soil and airborne disease होता है, ठीक है। इसका मैनेजमेंट कैसे कर सकते हैं? क्योंकि ये सीड, सॉइल और एयरबॉर्न है, तो अपन क्या कर सकते हैं? रेजिस्टेंट वैरायटी यूज कर सकते हैं, ठीक है। एक्सेस ऑफ इरिगेशन अपन अवॉइड कर सकते हैं कि ज़्यादा पानी नहीं दें, ज़्यादा पानी देने से भी हो सकता है, ठीक है। और सीड ट्रीटमेंट कर सकते हैं, किससे? एग्रोसोन से सीड ट्रीटमेंट कर सकते हैं। ये क्या था? इसका मैनेजमेंट था, ठीक है। अब क्या आता है, देखो वीट में कुछ इंपॉर्टेंट डिजीज होती हैं जो नेमाटोड से भी होती हैं। नेमाटोड से तीन डिजीज होती हैं। पहली आती है टुंडू और yellow ear rot. Yellow ear rot या टुंडू डिजीज ऑफ व्हीट जो होता है वो बैक्टीरिया और नेमाटोड दोनों से होता है। मतलब क्या होता है, बैक्टीरिया भी उसका कॉजल ऑर्गेनिज्म होता है और नेमाटोड भी होता है। बैक्टीरिया कौन सा होता है? कोराइनी बैक्टीरियम ट्रिटिसाई, ठीक है, कोराइनी बैक्टीरियम ट्रिटिसाई। और नेमाटोड कौन सा होता है? एनग्यूनिया ट्रिटिसाई, ठीक। देन आता है मोलिया डिजीज। मोलिया डिजीज का कौन होता है कॉजल ऑर्गेनिज्म? हेट्रोडेरा एवेनी। फिर ear cockle disease, ear cockle disease का कौन होता है? एनग्यूनिया ट्रिटिसाई। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कि नेमाटोड की जो डिजीज होती है उसको कॉज कौन करता है, ठीक है। तो ये था क्या? disease of wheat, उसमें अपन ने, ठीक है, तो अपने अपन ने आज क्या क्या पढ़ा इंपॉर्टेंट disease of wheat में? सबसे पहले अपन ने पढ़ा RustOfWheat. रस्ट में कौन कौन से रस्ट पढ़े अपन ने? Black rust, yellow rust, brown rust. Black rust किसके कारण हो रहा था? puccinia gramnis ट्रिटिसाई के कारण। येलो रस्ट किसके कारण हो रहा था या स्ट्राइप रस्ट किसके कारण हो रहा था? पक्सीनिया स्ट्राइफॉर्मिस से। ब्राउन रस्ट किससे हो रहा था? पक्सीनिया ट्रिटिसियाना रेकॉन्डिटा से, ठीक है। ये थे क्या? Rust of wheat. Heteroecious rust किसको बोलते हैं? ब्लैक RustOfWheat को बोलते हैं, ठीक है। अब उसके बाद लूज स्मट ऑफ व्हीट में सबसे इंपॉर्टेंट क्या चीज़ था? उसका मैनेजमेंट। उसका मैनेजमेंट सीड ट्रीटमेंट किससे करते हैं? लूज स्मट के लिए विटावेक्स से करते हैं, ठीक है। उसके बाद हॉट वाटर ट्रीटमेंट किसमें करते हैं? लूज स्मट में करते हैं। कितने टेम्परेचर पे? 54 डिग्री सेल्सियस पे। सोलार हीट ट्रीटमेंट किसके लिए करते हैं? लूज स्मट के लिए करते हैं, ठीक। करनाल बंट वो किससे होता है?
नेवोसिया इंडिका से होता है, ठीक है। नेवोसिया इंडिका उसका क्या होता है? कॉजल ऑर्गेनिज्म। करनाल बंट का एक मेन चीज़ क्या होता है कि वो फोल या फिर फिशी ऑर्डर, बदबूदार स्मेल प्रोड्यूस करता है। वो किसके कारण होता है? केमिकल होता है ट्राई मिथाइल अमीन, उसके कारण होता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ एक और है कि जो करनाल बंट होता है उसको क्या बोलते हैं? कैंसर ऑफ व्हीट बोला जाता है। क्या बोला जाता है? कैंसर ऑफ व्हीट बोला जाता है, ठीक है। तो ये था क्या आज का, अपन ने क्या पढ़ा व्हीट की इंपॉर्टेंट डिजीज के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलें। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं कि आप अगले लेक्चर में क्या टॉपिक पढ़ना चाहते हैं। Thank you.